हाई फैंक्स बीते कुछ वक्त में बहुत से लोगों ने क्रिप्टो करंसी में जबरदस प्रॉफिट बनाया और बहुत से लोगों ने लॉस भी बनाया तो डिये फैंक्स ऐसे कौन से पैरामिटर्स हैं जिन पैरामिटर्स को समझने के बाद हम भी क्रिप्टो करंसी में प्र प्रिप्टो करेंसी में काम करने से पहले अगर आपने उस क्रिप्टो करेंसी का आंकलन उन करामिटर से किया तो आपको लॉस का सामना कभी भी देखना नहीं पड़ेगा सो डी एफेंट्स आये जानते हैं वो पैरामिटर्स क्या हैं सबसे पहले टेक्नोलजी दूसरे नंबर पे कंप्लीट डी सेंट्रलाइजेशन और तीसरी चीज़ आगे ग्रोथ हमें टेक्नोलजी को वेरिफाई करना जरूरी है क्योंकि जो क्रिप्टो करेंसी है उसका पूरा क्रिप्टो करेंसी किसी के कंट्रोल में नहीं रहती है अगर किसी के कंट्रोल में रहेगी तो इसको सेंट्रलाइज बोलेंगे लेकिन इसका प्रोटकॉल ही डी सेंट्रलाइज है और तीसरी चीज़ ग्रोथ ग्रोथ के लिए हमें क्रिप्टो करेंसी में क्या चीज़े दे टेकनोलजी पे बनाया जाता है आग जो end user है यानि के आप है या हम है वो applications या websites का ही इस्तेवाल करते हैं लेकिन वो websites या application जिससे हम crypto के transactions करते हैं क्या वो blockchain पे बने हैं या एक simple ordinary software है इसके बारे में एक सधारन आदमी जो layman है उसको identify करना बहुत मुश्किल होता है तो जो cryptocurrency है वो blockchain technology पे बना है तो blockchain पे अगर crypto बना है तो वो genuine है तो कैसे जानेंगे हम blockchain technology के बारे में आज market के अंदर बहुत से popular blockchains है जैसे ethereum है, prone है, smart chain है, finance के द्वारा बनाया गया, omni layer है, new है तो basically 95% cryptocurrency इनी फेमस blockchains के उपर बनी है और अगर आपको पता है कि ये cryptocurrency किसी blockchain पे बनी है तो उसके blockchain explorer पर जाके हम उस cryptocurrency को identify कर सकते हैं कि क्या वो actual में software पे है या actual में blockchain पे है, अब हर blockchain के अंदर कुछ उसके standards होते हैं, जैसे ethereum के अंदर ERC, ethereum request for comment, protocol 20, nk ERC20, ERC621, ERC721, ERC777, इन सब के अलग अलग benefits हैं, कुछ protocols fungable हैं, कुछ protocols non fungable हैं, यानि के NFT non fungable token है, जिनने exchange नहीं किया जा सकता, लेकिन दुनिया का सबसे most popular जो की applications में, जो की multi utilization में, जिसका API का integration बहुत ही असान है, और सबसे ज्यादा cryptocurrencies उसी protocol पे बनी है, that is ERC20, इसी तरीके से Tron की blockchain की उपर भी TRC10, TRC20, TRC721 अवेलेबल हैं, ऐसे ही Binance की blockchain की उपर भी अवेलेबल हैं, fees का ना होना cryptocurrency की success को नहीं दिखाता, fees का होना भी cryptocurrency की success नहीं दिखाता, लेकिन यह हमें अपनी presence of mind से समझना है, कि किस protocol के उपर बनी cryptocurrency, market में most compatible cryptocurrency है, जो की आने वाली technology, एक technology जो आज हम जी रहे हैं, और एक technology जो अभी आनी है, अगर वो cryptocurrency compatible है, तो आने वाली technology को भी बड़ी असानी से खुद को उसके लिए update करने के लिए, किसी भी cryptocurrency को identify करने के लिए, हमें उसके blockchain के block explorer पे जाना होता है, जैसे Ethereum का अपना explorer है, Tron का अपना है, Minas का अपना है, सब का एक अपना है, इसलिए किसी भी cryptocurrency को identify करना हो, अगर वो इन popular blockchain के उपर है, कि वो इन blockchain के उपर बनी है, कि नहीं बनी है, या सिरफ dummy ही लिखा गया है, कि वो इन blockchains के उपर बनी है, तो इसको identify करना बहुत की असान है, अगर आप Ethereum की blockchain पे बना है, EtherScan.io, इसका blockchain explorer है, आप इसके उपर जाके identify कर सकते हैं, अगर Tron पे बनी है, तो TronScan.org पे जा सकते हैं, अगर Binance पे बनी है, तो BSCScan.com के उपर जाके हम identify कर सकते हैं, एक्जामपल से समझते हैं, कि अगर आप TronScan.org पे जाते हैं, तो क्या होगा, जितनी भी cryptocurrency, Tron की blockchain पे बनी है, सिरफ आप इसके search box में उसका नाम लिखिए, उसका सारा detail आजाएगा, एक्जामपल जैसे हमने Ethereum लिखा, Ethereum का complete detail यहाँ पर आपको TronScan के उपर लिख रहा है, इसी तरीके से जो भी cryptocurrency, BSCScan पे बनी होगी, वो इसके explorer के उपर reflect करेगी, उसकी total supply reflect करेगी, उसकी creation data reflect करेगी, और उसकी तमाम information, total supply, circulating supply, उसकी तमाम information, कितने decimals हैं, वो आपको Ethereum की blockchain के उपर कोई cryptocurrency create हुई है, तो etherscan.io के उपर जाके आप उस currency को identify कर सकते हो, आप etherscan.io पे जाएं और LPNT लिखें, तो उसका पूरा नाम जैसे दिखाया गया, luxurious pro net for token, और click करते ही आपको उसको total supply कितना है, उसके कितने decimals हैं, उसकी तमाम information यहाँ पर आगी, अगर यह यहाँ पर यह information ना आती, तो इसका मतलब सिरफ यह नाम की cryptocurrency है, यहाँ पर ना होने का मतलब वो cryptocurrency नहीं है, येकिन इसका नाम यहाँ पर आ रहा है, that means Ethereum की blockchain भी बना है, और इसका standard ERC20 वो भी यहाँ पर mention किया गया है, अगर आप blockchain explorer के बारे में भी नहीं जाते, तो और भी अ सान तरीका है, किसी भी cryptocurrency की technicalities को, यहाँ कि technology को verify करने का, dear friends, market में 4 लाग से ज्यादा cryptocurrencies है, और हर रोज नहीं cryptocurrency market के अंदर आती जा रही है, लेकिन एक platform है, that is www.coinmarketcap.com, एक वो platform है, इस पे केवल वो ही cryptocurrency registered OTA है, जो cryptocurrency technically पूरन रूप से, बिलकुल success हो, यहनके जिसकी technical parameters complete हो चुके हैं, तो dear friends, 4 लाग से ज्यादा cryptocurrency है, लेकिन technical parameter, केवल 9000 ही cryptocurrency पूरी कर पा रही है, तो इसका मतलब यह हुआ, cryptocurrency कितनी भी हो, लेकिन जो cryptocurrency technology की दुनिया में technical parameters complete कर रही है, वो ही असली cryptocurrency है, तो dear friends, जब भी आपको coin market cap में किसी cryptocurrency को चाहे वो coding हो, चाहे वो block explorer हो, चाहे framework हो, चाहे GitHub हो, उसे सारा का सारा वहाँ पर mention करना पड़ता है, अपने blockchain की detail को mention करना पड़ता है, और अगर वो blockchain पे है, तो ही वो coin market cap पर register हो सकता है, तो अगर कोई coin market cap पर register है, तो एक चीज तो clear होती है, कि वो blockchain पे है, और वो एक असल डिजिटल करंसी है, यानिके डिजिटल क्रिप्ट करंसी है, लेकिन डिएफेंट्स, उसका स्टेंडर जान लेना ज़रूरी है वो ERC20 है, TRC20 है या किस प्रोटकॉल के उपर उसको बनाया गया है, क्या वो मार्किट का कम्टैटिबल प्रोटकॉल है, कि नहीं कहते सुना, यह Ethereum का नहीं है, यह किसी और ने बना रखा है तो जब आप क्वाइन मार्किट कैप पे Ethereum को वैलिडेट करते हैं, आप क्लिक करते है Ethereum पे, तो Ethereum की जो तमाम डिटेल आती है, तो जब आप Explorer पे क्लिक कर रहे हैं, तो आप देखोंगे, सबसे पहले Block Explorer, इंटके Blockchain Explorer में, Etherscan.io ही लिखा है, बाकी सारी चीज़े बात में लिखी, तो इस मिथ्या से बाहर निकलिए, Etherscan.io एक्शुल में Ethereum की Blockchain का ही Blockchain Explorer है, डियेफेंट्स, इसी क्वाइन मार्किट के उपर, अगर आप LPNT को करते हो, तो इसकी सर्च में जैसे ही आप LPNT लिखते हो, तो LPNT की तमाम डिटेल आपके सामने आजाती है, इसका मतलब यह हुआ, कि 4 लाट से ज़्यादा Cryptocurrency हैं, लेकिन टेक्निकल parameter में 9000 हैं, और उसके अंदर LPNT token की है Etherscan.io के इलावा भी Ethereum के और Block Explorers हैं जहां पर आप information ले सकते हैं Example के तोर पे eth.tokenview.com आप यहां पर जाकर भी किसी token की information ले सकते हैं, जैसे LPNT की, आप ट्लिक करेंगे तो इसकी last transactions और complete transaction की भी और पूरी supply decimals, तमाम information आपको यहां पर मिलेगी, इसके बाद blockchair.com भी है, यहां पर भी आप तमाम information, last transactions Ethereum की blockchain पर बने cryptocurrency की चेक कर सकते हैं, इसके बाद, eth.plorer.io यहां पर आप गेंडल सब्सक्राइब देख सकते हैं, उसकी trading, उसका price कितना gain कर रहा है, कितना fall कर रहा है आप तमाम information, eth.plorer.io के उपर पी चेक कर सकते हैं, तो एक बाद निकल गया आती है, अगर coin market cap पे और world की किसी famous exchange के उपर हैं, दूसरी चीज, complete decentralization, जबकि currency को बोला ही decentralized cryptocurrency जाता है, तो यह complete decentralization क्या है, दिखिए dear friends, आज 95% cryptocurrency pre-mined बनती हैं, यह बनने के बाद POS यहनके proof of stake होती हैं, और यह proof of stake का मतलब है कि वो currency बनने के बाद एक wallet के अंदर हैं, और वो wallet जिसके control में है, वो currency उसके control में हैं, लेकिन इससे बोला जाता है decentralized cryptocurrency, मतलब इस wallet में जो asset है, वो तो decentralized है, लेकिन इस asset का जो moment है, अभी वो decentralized नहीं हुआ है, तो यह decentralized कब होता है, जब यह wallet किसी भी exchange के उपर list कर दिया जाता है, जिनके जब भी कोई cryptocurrency exchange पे load हो जाती है, तो वो POS से POW इनके proof of work बन जाती है, और exchange पे load होने के बाद, उससे कभी भी क्रिप्टपरनशी का complete decentralization, asset तो decentralized है, लेकिन अब यह exchange पर list होने के बाद, किसी के control में भी रहती, तो कभी भी खरीदा जा सकता है, कभी भी बेचा जा सकता है, that is the complete decentralization, और exchange पे आने का मतलब यह भी होता है, कि यह blockchain technology के उपर है और इसके technical parameter पूरे के पूरे best है क्योंकि किसी exchange पे या point market cap पे आने के लिए उसको तकरीबन 70 से 80 point होते हैं जो checklist form के fill करने पड़ते हैं और अगर वो technical parameters पे best होता है तो ही coin market cap पे और तो ही exchange पे list हो पाता है तो dear friend तीसरा point आता है that is growth ग्रोथ के लिए हमें क्या देखना देखोडी एफेंट्स technology में मान लिया बहुत best cryptocurrency बनी है decentralization में complete decentralization में मान लिया कि ये world की number one exchange के उपर लोड़ा है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये number one exchange पे है और दुनिया की सबसे best blockchain पे बना है फिर भी ये success होगी no ये सिरफ basic requirements है उसकी growth से पहले की अगर आपके पास एक luxury गाड़ी है जो बहुत best है लेकर अगर उसमें oil नहीं है उसमें अगर tire नहीं है तो फिर वो गाड़ी आपके लिए किसी काम के नहीं है तो इसी तरीके से growth तक पहुंचने से पहले ये technical parameters का पूरा होना बहुत ज़्यादा जरूरी है अब बात करते हैं growth growth के लिए किसी भी cryptocurrency की तीन चीज़ें चेक करना जरूरी है जिसमें से सबसे पहले है utilization then circulation then demanded supply dear friends आप best product बना के रख लीजिए लेकर अगर वो कहीं पर utilize ही नहीं होगा तो उस product के बनाने का कोई फाइदा है अगर वो product कहीं पर utilize होगा तभी उसका circulation बढ़ेगा और circulation बढ़ेगा तो फिर उसकी demand बनेगी और demand बनेगी और अगर उसकी supply limit में है तो उसका price बढ़ेगा और तिकेगा और अगर supply limit से जादा है तो price बढ़ेगा ज़रूर लेकिन तिकेगा नहीं इस ओनियन फेक्टर कभी तो डेल सो रपे केजी और कभी तीस रपे केजी तो supply का limit में होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी cryptocurrency की growth utilization circulation demand and supply इन तीनों चीज़ों के उपर depend करती है लेकिन अक्सर लोग demand and supply क्याते हैं लेकिन demand and supply economics का 3rd rule आता है and the first rule is utilization पहले वो कहीं पर use होने चाहिए, utilize होने चाहिए, billions of dollars में utilization होना चाहिए उसका और circulation वो maximum masses और classes के हाद में आने चाहिए तभी जाके उसका demand बनेगा यव उसका supply limit में होगा अभी वो cryptocurrency grow कर पाएगा otherwise दिखाने का ही रहेगा तो आएए DFNs एक cryptocurrency का आंतलन करते हैं यह cryptocurrency का growth या future क्या रहेगा जिस cryptocurrency का नाम है LPN token that is a luxurious pro network token So DFNs इसको भी हम 3 parameters को पर verify करते हैं सबसे पहले technology then complete decentralization and third utilization circulation and demand and supply यह के growth कैसे होगी इसकी तो इसकी technology है ERC20 जब ERC20 आ गया that means Ethereum request for comment यानिके यह digital asset यह digital cryptocurrency Ethereum की blockchain के ऊपर create हुई है जिसका standard जिसका protocol world का most famous protocol that is ERC20 है दूसरी चीस DFNs complete decentralization तो यह currency 5 February 2021 को probit exchange पे आ गई थी जो world की 25 नंबर rank के अंडर आती है और Korea की नंबर 4 rank के अंदर आज probit है तो that means इस currency का complete decentralization भी हो चुपा है लेकिन growth के लिए हमें चेक करना है DFNs अब यह basic requirements complete कर चुकी है technical parameter best रिके से complete कर चुकी है यह coin market cap पे भी already listed है तो फिर अब कैसे जाने इसकी growth होगी की नहीं होगी इसके लिए हमें चेक करना होगा इसका utilization इसका circulation and इसकी demand and supply को आए DFNs जानते हैं इसके utilization की बात करें तो यह currency paired with American dollar है इसका मतलब क्या है DFNs यानिके इस currency के द्वारा Forex trading की जा सकती है Forex trading वर्ल्ड की largest financial market है जिसका turnover 5.3 trillion dollar से लेके 32 trillion dollar एक दिन का होता है इससे बड़ी पुरी दुनिया के अंदर को industry ही नहीं है और इस industry के अंदर जो सबसे अदर trading होती है वो American dollar से होती है लेकिन American dollar की जगा अब bitcoin ने भी ले ली है और पांच cryptocurrencies और हैं जिसके अंदर आज Forex trading हो रही है लेकिन बताते है बड़ी खुशी होती है defense चार लाग से जोधा cryptocurrency है और इन चार लाग cryptocurrencies के अंदर technical parameter पे सिरफ 9,000 cryptocurrencies हैं और इन 9,000 cryptocurrencies में से सिरफ 5 ही cryptocurrencies हैं जिनके साथ Forex trading की जाती है और उन 5 में से एक LPN token भी है सिरफ Forex trading ही नहीं LPN token से आप direct indices, metal, commodities, soft commodity, energies, international shares तक direct trade कर सकते हो यह बहुत बड़ी बात है defense और यह सारी industries billions of dollar की हैं और billions of dollar की industry में अगर 0.0001% भी LPN token का utilization होता है तो यह भी billions of dollar की ही बात है defense Second utilization platforms है DAQ Decentralized Application, dear friends इसकी decentralized application के अंदर जो सबसे फैली functionality है that is crypto storage wallet यह अपना एक crypto storage wallet दे रहे हैं जिसके अंदर आप popular cryptocurrencies को hold दर के store करके रच सकते हैं जैसे trust wallet है, myther wallet है, zordas है, blockchain का अपना wallet है यह meta mask है इसी तरीके से crypto storage wallet है जो की complete decentralized है इसकी second functionality है that is इसके अंदर staking platform भी EC की DAB के अंदर है जिसके अंदर आप LPN token की भी staking कर सकते हो Bitcoin Ethereum की भी staking कर सकते हो बड़ी जल्द ही और भी crypto currencies के आप इसके अंदर staking कर सकते हो तीसरी functionality है जो की है swapping platform जैसे आज major cryptocurrencies के अंदर अगर आपको 4th functionality है that is decentralized crypto payment gateway और यह gateway का भी सारा जो प्रारूप है वो Alpine token से movement पे ही आई इसका next platform है that is decentralized multi-utility application that means masses को भी cover करने के लिए इन्होंने अपने project के अंदर जबरदस utilization दिया जिसके अंदर आप हर तरह की utility कर सकते हैं इनके चाहे electricity bill हो water bill हो चाहे recharge हो flight ticket हो या कोई भी ticket हो bill payments का सारा solutions लेके यह multi-utility application के अदर आए हैं तो यहां पर decentralized crypto vault दिया गया है जो कि online gaming के scam को रोकेगा और बहुत बड़ा profit ability generate करके देगा तो dear fans अगर हम ध्यान से इसके utilization को समझें तो आज चार लाग से तक crypto currencies हैं लेकिन 9000 crypto currencies ही technical parameters पर बैस्ट है उसमें भी LPN आता है और सिरफ 5 ही crypto currency से आज Forex की trading हो पा रही है और उन 5 के अंदर आज यह बहुत बड़ी बात है यह और यह के साथ अब फोरेक्स ट्रेटिंग इंडाइस इस मैटल कोमोडिटी सॉस्ट कोमोडिटी एनर्जी इंट्रेंशल शेयर सकते हैं यह एक डाप है जिसके अंदर स्टेकिंग प्लेटफॉर्म भी है स्टेकिंग भी बहुत बड़े पैमाने के उपर होती है और साथ में decentralized crypto payment gateway है crypto storage wallet भी है साथ में multi utility की एक अलग से application है साथ में decentralized crypto vault है जो की gaming solutions लेके हैं इसके बाद LPNT visa card भी लेके आ रहा है और भी latest technologies के सब market के अंदर आ रहा है तो जब इतना solid utilization होगा तो इसका circulation automatically बढ़ेगा और अगर इसकी supply limit में रहेगी तो इसके price को बनने से बोड़नी हो सकता तो आईए friends जानते हैं इसकी demand and supply जैनके supply कितनी है तोटल supply 80 million है यानिके 8 क्रोड है जिसमें से 4 क्रोड exchange के रखे हैं एक क्रोड ICO के लिए और 2 क्रोड 10 अपनी community के लिए और रमेनिंग रेस्टिस ecosystem के development के लिए तो एक्सचेंज के लिए चार क्रोड है और इतना बड़ा utilization है और circulation बढ़ता जा रहा है तो इसका price भी automatically grow करेगा ही करेगा token allocation बहुत ही जादा है जो की एक organic और genuine लगती है जिसकी वज़ा से token grow करते होते हैं so these words thank you so much dear fans last तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया thank you so much you